हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Younis Khan and Younis Khan classes पर आप सबका स्वागत है। आइए आज हम स्टार्ट करेंगे अपना अध्याय नंबर सात, नियंत्रण और समन्वय के बहुविकल्पीय प्रश्न। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो उम्मीद करता हूं आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है अभी तक। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का क्विज। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है, नियंत्रण और समन्वय का कार्य किसकी सहायता से होता है? यानी कि हमारे शरीर में नियंत्रण और समन्वय, यानी कि जो भी हम कार्य करते हैं या हमारी जितने भी बॉडी पार्ट्स आपस में एक दूसरे के साथ तालमेल के साथ कार्य करते हैं, ये किसकी सहायता से होता है? तो आपको मैं बता दूं कि जो पौधे होते हैं, पौधों के अंदर तंत्रिका तंत्र नहीं होता है, उनके पास हार्मोन्स होते हैं और पौधे जितनी भी अपने प्रक्रिया करते हैं वो हार्मोनों की मदद से करते हैं। बट उसके बिल्कुल अपोजिट हम लोग या जितने भी एनिमल्स हैं उनके अंदर तंत्रिका तंत्रिका तंत्र और हार्मोन दोनों मिलकर पूरे शरीर को चलाते हैं। तो शरीर की बात करें तो यानी कि हमारे शरीर की बात चल रही है यहाँ पर, तो हम ये कहेंगे कि हार्मोनों तथा मस्तिष्क या तंत्रिका ये मिलकर सभी हमारे शरीर को नियंत्रण और समन्वय करते हैं। तंत्रिका तंत्र की रचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई है, यानी कि हमारे शरीर में तंत्रिका तंत्र किससे बना हुआ है? जैसे हम जानते हैं हमारी जो पूरी बॉडी है वो कोशिकाओं से मिलकर बनी होती है, कोशिकाएं मिलकर ऊतक बनाती है, ऊतक से आप जानते हो बायोलॉजी आपने पढ़ी है, इस तरह से धीरे धीरे हमारा पूरा शरीर बन जाता है। इसी तरह से तंत्रिका तंत्र जो है वो एक ऐसा सिस्टम है हमारी बॉडी का जो हमारी बॉडी के किसी एक अंग से और उसके द्वारा जो भी इंफॉर्मेशन मिली है बाह्य अपने वातावरण से, वो हमारे मस्तिष्क को या रज्जु को इंफॉर्मेशन देती है। तो तंत्रिका तंत्र जो है एक तरह से सिग्नल पहुंचाने का कार्य करती है। जैसे हम देखते हैं कि टेलीफोन की वायर होती है, उसके ज़रिए सिग्नल आगे बढ़ता है। इसी तरह से हमारे शरीर के किसी एक भाग से दूसरे भाग के पास जो सिग्नल या मैसेज आगे बढ़ता है उसको ले जाने का काम कौन करता है? तंत्रिका तंत्र करता है। तो तंत्रिका तंत्र किन कोशिकाओं का बना होता है? तो हम बोलेंगे कि उनकी सबसे जो छोटी इकाई होती है, यानी कि रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई से हम बोलेंगे वो क्या होगी? न्यूरॉन। कोई भी वस्तु जो तंत्रिका आवेग उत्पन्न करती है उसे कहते हैं, उसे हम कहते हैं उद्दीपन। अब आपको मैं एग्जाम्पल से समझाता हूँ। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आप किसी सड़क को क्रॉस करने लग रहे हैं और आपने देखा कि सामने से तेज़ स्पीड से एक कार आने लग रही है, तो आप क्या करेंगे? पहले आप बिल्कुल आराम से चलने लग रहे तो थे, तो आप उस कार को देखकर एकदम से तेज़ भागकर सड़क क्रॉस कर, कर लेंगे। तो ऐसा क्यों हुआ? वो हुआ आपका उद्दीपन की वजह से, क्योंकि आपकी बॉडी को पता लगा कि ये कार बड़ी तेज़ी से आपकी तरफ बढ़ने लग रही है, इसलिए आपकी बॉडी के अंदर जो नियंत्रण और समन्वय की प्रोसेस स्टार्ट हुई, जिसकी मदद से ब्रेन ने आपकी टांगों को सिग्नल दिया कि यहाँ से तेज़ी से भाग लेना चाहिए। तो जो कार है, जो तेज़ चलती हुई कार है, जिसकी वजह से आपने एकदम से तेज़ भागकर सड़क क्रॉस की तो उस कार को हम क्या बोलेंगे? उद्दीपन बोलेंगे। इस तरह से कोई भी चीज़ हो सकती है जिसकी वजह से हम अपनी बॉडी के अंदर किसी भी प्रकार का नियंत्रण और समन्वय करते हैं। नलिका विहीन ग्रंथियों को कहते हैं। देखिए, हमारी बॉडी के अंदर जो ग्रंथियां होती है वो दो प्रकार की होती है, एक तो नलिका वाली और एक बिना नलिका वाली। नलिका वाली जो ग्रंथि होती है, जैसे कि आपने देखा, आपने पाचन प्रक्रिया पढ़ी है तो उसके अंदर आपने देखा पित्ताशय, पित्ताशय से जो पित्त निकलता है वो एक नलिका से होता हुआ हमारे जो इंटेस्टाइन है उसके साथ में जाके मिल जाता है। और इसके बिल्कुल उल्टा कुछ ग्रंथियां ऐसी होती है जिनकी नलिकाएं नहीं होती और वे अपना जो स्राव है वो सीधा रक्त में छोड़ती है। तो ऐसी ग्रंथियों को हम बोलते हैं नलिका विहीन, और उसका दूसरा नाम होता है अंतःस्रावी ग्रंथियां। तो आपने याद रखना है अंतःस्रावी ग्रंथियां कौन सी होती है। ये वो ग्रंथियां होती है जो इनके स्राव को यानी कि इनके द्वारा बनाए गए हार्मोन को सीधे रक्त में छोड़ती है। स्वाद की ग्राहियों को कहते हैं। स्वाद का पता लगाने के लिए हमारी जीभ के अंदर जो ग्राहियां होती है उन्हें बोलते हैं रस संवेदी ग्राही। घ्राण ग्राही होती है। घ्राण का मतलब होता है सूंघना, और आपको पता है सूंघने के लिए हम अपनी नाक का उपयोग करते हैं। नाक के अंदर जो संवेदना के लिए ग्राहियां होती है उन्हें हम क्या कहते हैं? घ्राण ग्राही। संवेदी तंत्रिकाएं संवेदना प्रेरित करती है। संवेदी तंत्रिकाएं कौन सी होती है पहले तो ये समझिए। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आपके हाथ के एकदम से कोई गर्म चीज़ छू जाए तो आप अपना हाथ एकदम से पीछे कर लेते हैं, तो इस हाथ के पास किसी गर्म वस्तु के आने पर आपके हाथ को पता लगा कि ये वस्तु गर्म है, और उसके बाद में हाथ को पीछे हटाने के लिए सिग्नल आया हमारे हमारी मेरुरज्जु से, ठीक है ना। तो इस तरह से ये जो संवेदना मेरुरज्जु के पास या मस्तिष्क के पास भेजने का जो कार्य करती है वो होती है संवेदी तंत्रिकाएं। और ये संवेदी तंत्रिकाएं जो होती है ये मस्तिष्क या मेरुरज्जु दोनों के पास अपना सिग्नल भेजती है। तंत्रिकाएं जो सूचना को मस्तिष्क तक लेकर जाती है कहलाती है, यानी कि मस्तिष्क तक ले जाए या मेरुरज्जु तक ले जाए तो वो दोनों प्रकार की जो तंत्रिकाएं होती हैं इन्हें हम क्या बोलेंगे? संवेदी तंत्रिकाएं। तंत्रिकाएं जो सूचना को मस्तिष्क से प्रभावी अंग तक लेकर जाती है। देखिए प्रभावी अंग से तक जो सूचना आएगी, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैंने बताया था कि अचानक से अपना हाथ किसी गर्म वस्तु के छू जाता है तो हमारा हाथ एकदम से पीछे हो जाता है। तो सबसे पहले तो क्या होगा कि जो अपने गर्म हाथ की जो संवेदी तंत्रिकाएं हैं वो मेरुरज्जु के पास सिग्नल भेजती है। फिर मेरुरज्जु अपनी हाथ की जो मांसपेशियां होती है उनके पास सिग्नल भेजता है कि आप सुकड़ जाइए ताकि अपना हाथ उससे पीछे हट जाए। तो मेरुरज्जु से हमारी हाथों की जो मांसपेशियां हैं उनके पास सिग्नल लाने का जो काम करती है वो कौन सी होती है? वो होती है मोटर तंत्रिकाएं। यानी कि सिग्नल को ले जाने का काम अलग तंत्रिकाएं करती है और मेरुरज्जु या मस्तिष्क से सिग्नल को लाने का काम अलग तंत्रिकाएँ करती है, और वो तंत्रिकाएँ कौन सी होती है? मोटर तंत्रिकाएँ। प्रतिवर्ती चाप से कौन सा तंत्रिका तंत्र संबंधित है? यानी कि प्रतिवर्ती चाप किसे कहते हैं, पहले तो ये समझिए। जो मैंने अभी एग्जांपल दिया था गर्म चीज़ को छूने के बाद में अपने हाथ का पीछे हटना, तो गर्म चीज़ को छूने से लेकर हाथ के पीछे हटने का जो चक्कर है वो कहाँ से स्टार्ट होता है? वो अपनी त्वचा से स्टार्ट होता है, त्वचा से संवेदी तंत्रिकाएं, संवेदी तंत्रिकाओं से मेरुरज्जु के पास, और मेरुरज्जु से फिर मोटर तंत्रिकाएं, और फिर अपनी बाजू के मांसपेशियों के पास सिग्नल आता है, उनको सिकुड़ने के लिए कहा जाता है। तो ये जो चक्कर चलता है मैसेज का, घूमने का, ये किसके थ्रू होता है? ये होता है मेरुरज्जु के थ्रू, ठीक है ना। तो इसमें आपका ऑप्शन क्या आएगा? यानी कि हम सिंपल भाषा में ये भी कह सकते हैं कि प्रतिवर्ती चाप को कौन कंट्रोल करता है, कौन नियंत्रित करता है, तो वो मेरुरज्जु करता है, न कि मस्तिष्क। मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर के संतुलन को नियंत्रित व समन्वित करता है? यानी कि हमारे शरीर में संतुलन का कार्य कौन करता है? आपको अपना बचपन याद होगा जब आपने पहली बार साइकिल को चलाने की कोशिश की होगी, तो आप साइकिल चलाते टाइम गिरे भी होंगे, बट धीरे धीरे हम साइकिल को चलाना सीख जाते हैं। इसी तरह से हम देखते हैं खेल दिखाने वाले बच्चे आते हैं काफ़ी, जो रस्सी पे चल के दिखाते हैं, वो बिल्कुल संतुलन से एक रस्सी के ऊपर चल देते हैं। तो वो किसकी वजह से होता है? ये मस्तिष्क का कौन सा भाग होता है जो हमारे शरीर को संतुलन करना सिखाता है? वो होता है अनुमस्तिष्क। मस्तिष्क का कौन सा भाग बुद्धिमत्ता का केंद्र है? यानी कि हम कोई भी चीज़ सोचते हैं, समझते हैं, उसको करते हैं, तो वो दिमाग लगाकर हम काम करते हैं, तो ये सब कुछ कौन करता है? ये करता है अपने मस्तिष्क का भाग, जिसे बोलते हैं पर मस्तिष्क। शरीर की अनैच्छिक पेशियाँ क्रियाओं को नियंत्रित करता है, यानी कि हमारे शरीर में अनैच्छिक पेशीय क्रियाओं को नियंत्रित कौन करता है? तो अनैच्छिक यानी कि जो हमारी इच्छा से नहीं होती, अपने आप होती है, तो वो जो क्रियाएँ होती है वो कौन करता है? वो करता है मेडुला ओब्लोंगेटा। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन बुढ़ापे को मंदन करता है? देखिए, चाहे ये बात हो अपने पौधों की, चाहे बात हो ह्यूमन बींग्स की, इसमें एक लॉजिक आपने हमेशा याद रखना है, जब तक हमारे शरीर में कोशिकाओं का विभाजन होता रहेगा, नई कोशिकाएँ बनती रहेगी, तो हम बुढ़ापे की तरफ नहीं बढ़ेंगे। इसी प्रकार से अगर पौधे की बात करते हैं, अगर पौधे में नई नई कोशिकाएँ लगातार बनती रहती है तो वो पौधा कभी भी बूढ़ा नहीं होगा। तो इसके लिए कौन सा हार्मोन काम करता है जिससे पौधे के अंदर बुढ़ापा नहीं आता? या हम कह सकते हैं कि पौधे के अंदर जो कोशिका विभाजन है वो लगातार चलता रहता है, वो चलता रहता है आपका साइटोकाइनिन की वजह से।
हार्मोन जो फलों को पकाने में सहायक है, ऐसा कौन सा हार्मोन है जो फलों को पकाने में सहायक है? वो होता है इथाइलिन। कौन सा पादप हार्मोन हार्मोन तने की वृद्धि में सहायक होता है? तने की वृद्धि में सहायक होता है ऑक्सिन हार्मोन। ऑक्सिन हार्मोन की वजह से तने के अंदर ग्रोथ होती है। हार्मोन जो बौने पौधे को लंबे पौधे में परिवर्तित करता है वो होता है जिब्रेलिन, ठीक है ना। जिब्रेलिन की मदद से पौधे को लंबा किया जा सकता है। पौधा जो अत्यधिक स्पर्श संवेदी है, ऐसा पौधा जो टच करते ही कुछ ना कुछ हरकत करता है वो होता है छुई मुई का पौधा। आपने देखा होगा, वीडियो जरूर देखी होगी, जैसे ही छुई मुई के पौधे को हम टच करते हैं तो उसकी पत्तियां नज़दीक आ जाती है और थोड़े टाइम के बाद में वापस खुल जाती है। तो छुई मुई का जो पौधा होता है वो अत्यधिक स्पर्श संवेदी होता है। गतियां जो उद्दीपन की दिशा में होती है, ऐसी गतियों को हम क्या बोलते हैं? ऐसी गतियों को बोलते हैं दिशिक, यानी कि जो दिशा के अनु-, अनुसार होती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आपको पता है पौधे की जो जड़ें हैं वो उसी तरफ जाएगी जिस तरफ पानी होगा, तो वो पानी की दिशा में जाती है। तो इस तरह की जो गति है उसे हम क्या बोलेंगे? दिशिक गतियाँ। प्रोह का प्रकाश की ओर मुड़ना किस प्रकार की गति है? तो प्रकाश की तरफ भी प्रोह यानी कि पौधे की ऊपर की जो टहनी जो नई नई निकलती है वो भी प्रकाश की तरफ बढ़ती है, तो वो भी एक प्रकार की दिशिक गति होती है। भूख से संबंधित केंद्र किस में स्थित है? यानी कि अपनी जो अपने को जो भूख लगती है वो किस में, मस्तिष्क के कौन से भाग से कंट्रोल होती है? तो वो आपकी कंट्रोल होती है अग्र मस्तिष्क से। अग्नाशय है एक, तो अग्नाशय जो होती है वो मिश्रित ग्रंथि होती है। इसके पीछे रीजन क्या होता है? क्योंकि आपने पढ़ा है पाचन तंत्र के अंदर कि अग्नाशय से अग्नाशयिक रस बनता है जो हमारी छोटी आंत के अंदर भेजा जाता है भोजन को पचाने के लिए। इसी प्रकार से अग्नाशय से एक हार्मोन निकलता है जो सीधा हमारे रक्त में मिला दिया जाता है, जिसकी वजह से हमारे शरीर के अंदर जो ब्लड के अंदर ग्लूकोज की मात्रा उसको नियंत्रित किया जाता है। और उस हार्मोन का नाम क्या होता है? वो इंसुलिन हार्मोन होता है। तो यहाँ पर दोनों तरह से काम कर रही है। यहाँ इसके नलिका भी है जिसकी वजह से ये अपने स्राव को हमारी, हमारी छोटी आंत में भेजती है और ये साथ में अपने हार्मोन इंसुलिन को सीधा रक्त में भेजती है। तो ये दोनों प्रकार से कार्य करती है, इसलिए हम क्या बोलेंगे इसे मिश्रित ग्रंथि। थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए थायराइड ग्रंथि को किस खनिज की आवश्यकता होती है? तो आपको पता है आयोडीन। हम सुनते हैं आयोडाइज्ड नमक जो होता है उसका यूज करना चाहिए, तो वो किसकी वजह से होता है? वो इसी वजह से होता है कि हमारे शरीर के अंदर थायरोक्सिन हार्मोन बनना जरूरी होता है और वो आयोडीन की मदद से ही बन पाता है। आपातकालीन हार्मोन है।
इसके पीछे रीज़न क्या होता है कि अचानक से हम किसी भी चीज़ से डर जाते हैं या अचानक से हम खुशी महसूस करते हैं या अचानक से हम चिल्लाने लग जाते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे आपकी आपकी क्रिकेट टीम है और आप मैच जीत जाते हैं लास्ट के एकदम टाइट मैच के अंदर, तो फिर आप अचानक से खुशी से कूदोगे, तो वो किसकी वजह से होता है? वो एड्रेनालिन हार्मोन की वजह से होता है। इसी तरह से आप बैठ के काम करने लग रहे हो और ऊपर से आपकी मेज़ के ऊपर एक छिपकली गिर जाती है और एकदम से आप डर जाते हो, तो वो भी किसकी वजह से होता है? एड्रेनालिन हार्मोन की वजह से होता है। या फिर आप किसी वजह से अचानक से रोने लग जाते हो, तो वो भी किसकी वजह से होता है? एड्रेनालिन हार्मोन की वजह से होता है। तो ये आपातकालीन हार्मोन इसलिए भी बोला जाता है क्योंकि अचानक से आपको एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो एनर्जी रिक्वायरमेंट के लिए हमारे शरीर के अंदर मेटाबॉलिज्म को फास्ट करना ज़रूरी होता है और मेटाबॉलिज्म को फास्ट करने के लिए एड्रेनालिन जो हार्मोन है वो कहीं ना कहीं हेल्प करता है। टेस्टोस्टेरोन तथा एस्ट्रोजन है। देखो टेस्टोस्टेरोन तो होते हैं मेल के अंदर, पुरुष के अंदर, और एस्ट्रोजन होते हैं फीमेल के अंदर और यानी कि महिलाओं के अंदर। टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है उसकी वजह से जो पुरुषों के अंदर लैंगिक जो परिवर्तन आते हैं, जैसे उनके मूँछ आना, उनकी आवाज़ में भारीपन आना, इस तरह से एस्ट्रोजन के अंदर लड़कियों के अंदर जो बदलाव आते हैं वो वो होते हैं इन हार्मोनों की वजह से। तो यानी कि इसे हम क्या बोल लेंगे? सेक्स और लैंगिक हार्मोन। मधुमेह या शुगर रोग निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण होता है? तो मैंने अभी बताया था कि जो अग्नाशय है, अग्नाशय से एक हार्मोन बनता है जो हमारे ब्लड के अंदर शुगर की मात्रा को कंट्रोल करता है, उस, उसका नाम होता है आपका इंसुलिन। बौनापन निम्नलिखित में से किस हार्मोन की कमी के कारण होता है? तो वृद्धि हार्मोन। वृद्धि हार्मोन की वजह से हमारी हाइट बढ़ती है। अगर वो कम होगा तो नाम से पता लगने लग रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है हमारे शरीर की हाइट जो वो कम रह जाएगी। परागनलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना किस प्रकार के अनुवर्तन का एक उदाहरण है? तो परागनलिका का बीजांड की ओर गति करना वो होता है, यानी कि वृद्धि करना वो होता है आपका रसायना अनुवर्तन। दुग्ध स्रावण को निम्नलिखित में से कौन उद्दीपित करता है? वो करता है आपका प्रोलैक्टिन। कैल्सीटोनिन रक्त में किसकी मात्रा को नियंत्रित करता है? कैल्सीटोनिन जो हार्मोन होता है वो कैल्शियम और फॉस्फेट की मात्रा को हमारे रक्त के अंदर कंट्रोल करता है। मोचक हार्मोन अधिकतर स्रावित होते हैं। मोचक हार्मोन किसे कहते हैं? एक बात याद रखना आपने, ये जो पीयूष ग्रंथि है इसको मास्टर ग्रंथि कहते हैं क्योंकि ये पूरे शरीर की ग्रंथियों को कंट्रोल करती है। पर ये जो हाइपोथैलेमस है इससे एक हार्मोन निकलता है जो पीयूष ग्रंथि को कंट्रोल करने का कार्य करता है, इसलिए इसके द्वारा जो हाइपोथैलेमस के द्वारा जो हार्मोन निकलता है उसे हम क्या बोलते हैं? मोचक हार्मोन, ठीक है ना। तो हाइपोथैलेमस जो होता है वो मोचक हार्मोन स्रावित करता है, जिसके बाद में पीयूष ग्रंथि अपने जो स्राव है, अपनी जो हार्मोन है वो ब्लड में छोड़ना स्टार्ट करती है।
गाइटर निम्नलिखित में से किसकी कमी से होता है? तो आपको पता है आयोडीन की कमी से। निम्नलिखित में से कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? ये जितने भी एग्जाम्पल आपके सामने हैं ये सभी आपके अंतःस्रावी ग्रंथि से है, तो इसमें आपका आंसर आएगा इनमें से कोई नहीं। तंत्रिका आवेग है, यानी कि हमारी कोशिकाओं, तंत्रिका कोशिकाओं में जो मैसेज आगे बढ़ता है तो वो किस प्रक्रिया से बढ़ता है? वहाँ पर विद्युत और रासायनिक दोनों प्रकार की प्रक्रिया होती है, जिसकी वजह से सिग्नल आगे बढ़ता है, मैसेज आगे बढ़ता है। किस कारण से प्रतान किसी सहारे के साथ चिपक जाते हैं? प्रतान जो होते हैं वो क्यों चिपक जाते हैं किसी सहारे के? आपने ऐसी बेल देखी होगी जो रस्सी के लिपट के ऊपर की तरफ बढ़ती है, तो वो किसकी वजह से होता है? वो होता है स्पर्शानुवर्तन की वजह से। किस अंतःस्रावी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहते हैं? तो मैंने अभी जस्ट बताया था पीयूष ग्रंथि जो होती है वो मास्टर ग्रंथि होती है। प्रतिवर्ती क्रिया का एक उदाहरण है, यानी कि कौन सी क्रिया ऐसी है जो प्रतिवर्ती है, जो अचानक से होती है, हमारे कंट्रोल में नहीं होती। छींकना भी अपने कंट्रोल में नहीं है, खांसना, पलके झपकना, यानी कि उपरोक्त सभी जो है प्रतिवर्ती क्रिया का एक उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन नहीं है? थायरोक्सिन, जिब्रेलिन, ऑक्सिन, ये इनमें से देखना है कि कौन सा ऐसा हार्मोन है जो पौधे नहीं छोड़ते हैं। तो आप देखिए ये जो थायरोक्सिन होता है ये हमारी बॉडी के अंदर होता है, पौधों के अंदर नहीं होता है। मेडुला ओब्लोंगेटा नियंत्रित करता है। ये जितने भी कार्य हैं जो अपने आप होने वाले हैं वो मेडुला ओब्लोंगेटा नियंत्रित करता है। तो इसमें आएगा आपके उपरोक्त सभी। एक ऐच्छिक क्रिया है, यानी कि हम अपनी मर्जी से कौन सा काम करते हैं, तो हम लिखने का कार्य अपनी मर्जी से करते हैं। इसके अलावा हमारी बॉडी का जो ब्लड प्रेशर है वो अपने आप ऊपर नीचे होता रहता है, लार आना या उल्टी अचानक से आने लग जाती है तो वो भी एक अनैच्छिक क्रिया है। तो लिखने का कार्य हम अपनी मर्जी से कर पाते हैं। तो ये था अपना आज का लेक्चर जिसमें हमने देखा मोस्ट इंपॉर्टेंट 40 mcqs इस चैप्टर के। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारी मेहनत को देखकर इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को लाइक भी करेंगे। तो आइए अब हम सबमिट करते हैं अपना क्विज़ और देखते हैं आज का रिजल्ट क्या आता है। तो साइड में जो ग्रीन आपके सभी क्वेश्चंस पे टिक नज़र आ रहे हैं, इससे ये रिप्रेजेंट होता है कि अपने सभी क्वेश्चंस ठीक हैं और आपके मार्क्स हैं 40 बाई 40। तो इसी क्विज़ को आप भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। लिंक में डिस्क्रिप्शन है हमारी ऐप का, वहाँ से आपने इस कोर्स को ज्वाइन करना है जो टोटली फ्री है। और इस कोर्स को ज्वाइन करने के बाद में ये 40 ही नहीं, इसके अलावा एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे जहाँ से आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मिलते हैं अपने नए चैप्टर, चैप्टर नंबर 8 के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।